नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 12 फरवरी, दिन सोमवार। खबरों के उभरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज बिहार विधानसभा में होने वाले floor test की ये है कार्यसूची। जमीन फर्जीवाड़े रोकने के लिए निबंधन विभाग online तरीके से करेगा निगरानी। बिहार के आकाशदीप को भारतीय टेस्ट स्क्वाड में मिली जगह। फरियादियों को परेशान करने पर थानेदारों की लगेगी class. Patna के Gandhi Maidan में हो रहा बागवानी महोत्सव, जीतने वाले को मिलेगा आकर्षक इनाम। सेकेंड हैंड गाड़ी लेते वक्त इन बातों का रखे ख्याल। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Punjab State Power Corporation में Junior Engineer के पदों पर निकली भर्ती। 544 Junior Engineer पदों पर Punjab State Power Corporation Limited द्वारा भर्ती निकाली गई है। जो भी उम्मीदवार इस भर्ती के लिए इच्छुक हैं वे इसके आधिकारिक वेबसाइट pspcl.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 1 मार्च 2024 है। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 37 वर्ष तक रखी गई है। उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में चौदह सौ सोलह रुपए लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से हैं उनसे इस आवेदन के लिए आठ सौ पचासी रुपए लिए जाएंगे। शैक्षणिक योग्यता और इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को देख सकते हैं। आज बिहार विधानसभा में होने वाले floor test की ये है कार्यसूची। आज NDA सरकार के बिहार विधानसभा में floor test होने वाली है। इस floor test को लेकर कार्यसूची भी जारी की जा चुकी है। इसके मुताबिक आज सुबह 11 बजे विधानसभा की कार्यवाही शुरू हो जाएगी। इसका प्रारंभिक संबोधन विधानसभा के अध्यक्ष द्वारा किया जाएगा। फिर राज्यपाल का संयुक्त सदन में अभिभाषण साढ़े ग्यारह बजे किया जाएगा। राज्यपाल के अभिभाषण के बाद दोनों सदनों के सदस्य अपने अपने सदन जाएंगे। इसके बाद बिहार विधानसभा के अध्यक्ष को उनके पद से हटाए जाने संबंधी संकल्प के प्रस्ताव को विचार के लिए रखा जाना है। फिर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार स्पीकर के फैसले के बाद सदन में अपनी सरकार के लिए विश्वास मत का प्रस्ताव सदन में रखेंगे। बता दें कि बजट सत्र के पहले ही दिन बिहार में बनी नई NDA सरकार को विश्वास मत हासिल करना है। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे Barabar की गुफा के बारे में। यह गुफा बिहार के jehanabad जिले में स्थित है। इसकी गिनती चट्टानों को काटकर बनाई गई सबसे पुरानी गुफाओं में होती है। इसका संबंध मौर्य काल से देखने को मिलता है। यहाँ पर कुछ में आपको अशोक के शिलालेख भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ अधिकतर गुफाएं आपको दो कक्षों में बनाई दिखी यहाँ अधिकतर गुफाएं आपको दो कक्षों में बनी दिखाई देंगी। इन स्थानों पर चट्टानों से बनी कई बौद्ध और हिंदू मूर्तियां भी देखने को मिल जाएंगी। बराबर और नागार्जुनी की जुड़वा पहाड़ियों में ये गुफाएं स्थित हैं। मौर्य साम्राज्य में अशोक के शासनकाल के दौरान बनी ये गुफाएं भारत में सबसे पुरानी जीवित रॉक कट गुफाएं मानी जाती हैं। यदि आप रॉक कट वास्तुकला को देखने का शौक रखते हैं तो यहाँ आ सकते हैं।
जमीन फर्जीवाड़े रोकने के लिए निबंधन विभाग online तरीके से करेगा निगरानी। अब जमीन का रिकॉर्ड सीधे online तरीके से निबंधन विभाग से जुड़ने जा रहा है, जिससे निबंधन विभाग में जमीन खरीद बिक्री के दौरान सत्यता की जांच की जाएगी। यह कार्य जमीन फर्जीवाड़ा पर लगाम लगाने के उद्देश्य से किया जा रहा। इस प्रक्रिया के बाद निबंधन विभाग अपने स्तर से इसकी देखरेख करेगा। इसके अलावा गैर कृषि कार्यों के लिए भी online तरीके से ही जमीन परिवर्तन का काम किया जाएगा। मिली जानकारी के मुताबिक इस काम के लिए integrated land records management system विकसित किए जा रहे हैं। साथ ही बैंकिंग सेवाओं के जैसे कि आधार से लिंक होंगे। बैंकों की ही तरह ट्रांजैक्शन भी इस पूरे सिस्टम में सिक्योर किया जाएगा। Bihar land records management society के माध्यम से इसका प्रबंधन किया जाना है। बिहार के आकाशदीप को भारतीय टेस्ट स्क्वाड में मिली जगह। टीम इंडिया का ऐलान भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की सीरीज के बीच बचे तीन टेस्ट मैचों के लिए कर दिया गया है। तेज गेंदबाज आकाशदीप को टेस्ट स्क्वाड में पहली बार सिलेक्शन कमेटी ने शामिल किया है। आपको बता दें कि आकाशदीप बिहार के ही रहने वाले हैं, लेकिन अभी वे बंगाल की तरफ से घरेलू क्रिकेट खेलते हैं। आकाशदीप को आवेश खान की जगह टीम में शामिल किया गया है। बैकअप पेसर के रूप में आवेश खान टीम में शामिल थे। टेस्ट में डेब्यू का मौका आकाशदीप को मिल सकता है। फिलहाल बिहार के दो खिलाड़ी, एक मुकेश कुमार और अब दूसरे आकाशदीप भारतीय टेस्ट स्क्वाड में शामिल हैं। फरियादियों को परेशान करने पर थानेदारों की लगेगी class. बिहार सरकार द्वारा इन दिनों थानेदारों पर कड़ी सख्ती बरती जा रही। थानेदारों को लेकर दिशा निर्देश भी जारी हुए हैं। जिसके मुताबिक यदि कोई आवेदन लेकर थाने में आता है तो उसे तत्काल पावती मिल जानी चाहिए। यदि कोई थानेदार ऐसा नहीं करते हैं तो उसकी शिकायत आती है तो उन थानेदारों को उस व्यक्ति के घर जाकर पावती यानी रिसीविंग देना होगा। साथ ही थाने के अंदर आवेदन या शिकायत लेकर पहुंचे व्यक्ति को थानेदार 30 मिनट से अधिक इंतजार नहीं करवा सकते। यदि वे इससे अधिक समय तक इंतजार करवाते हैं तो उन्हें इसका उचित कारण भी बताना होगा। इस इस दौरान आवेदन लेकर आए व्यक्ति की बात विनम्रता के साथ सुनेंगे। साथ ही इस दौरान वे किसी भी असभ्य भाषा का इस्तेमाल नहीं करेंगे। थानेदार इस बात का भी ख्याल रखेंगे कि थाने में बेवजह की भीड़ ना लगे और कोई फरियादी परेशान ना हो। यदि ऐसा होता है तो थानेदारों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों को पंजीकृत डाक से e-challan भेजने की तैयारी। यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों के लिए बिहार पुलिस द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है। इस फैसले के तहत जो भी यातायात नियमों का उल्लंघन करेंगे उन्हें पंजीकृत डाक से e-challan भेजा जाएगा। बता दें कि इस बात की जानकारी एडीजी सुधांशु कुमार द्वारा दी गई है। उन्होंने कहा है कि यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों को पंजीकृत डाक के जरिए e-challan भेजने की व्यवस्था है। हाल ही में patna में शुरू हो गई है। यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों को एसएमएस के माध्यम से e-challan भेजने की व्यवस्था ठीक से काम नहीं कर रही थी, क्योंकि नियम का उल्लंघन करने वाले बार बार फोन नंबर बदल लेते हैं। इसलिए ऐसे लोगों को पंजीकृत डाक से e-challan भेजने का फैसला लिया गया है।
प्रसिद्ध साहित्यकार उषा किरण खान के निधन पर सीएम नीतीश ने जताया शोक। बीते दिन प्रसिद्ध मैथिली और हिंदी साहित्यकार उषा किरण खान का अठहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इन्होंने अपनी आखिरी सांस मेदांता हॉस्पिटल में ली है। डॉक्टर उषा किरण खान के निधन पर माननीय मुख्यमंत्री ने भी गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। आपको बता दें कि उषा किरण खान बीते कई दिनों से बीमार थी और उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही थी। उषा बिहार के दरभंगा जिले में लहेरिया सराय की रहने वाली थी। इन्हें इनके क्षेत्र में सराहनीय योगदान के लिए कई पुरस्कारों से भी सम्मानित किया जा चुका है। वर्ष 2015 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। वर्ष 2010 में इन्हें साहित्य अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वर्ष 2019 में भारत भारती और वहीं वर्ष 2020 में इन्हें प्रबोध साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। patna के Gandhi Maidan में हो रहा बागवानी महोत्सव, जीतने वाले को मिलेगा आकर्षक इनाम। patna के Gandhi Maidan में 15 से 17 फरवरी 2024 तक बागवानी महोत्सव का आयोजन होने वाला है। इस संबंध में आईपीआरडी बिहार ने भी अपने सोशल मीडिया के एक्स हैंडल पर पोस्ट शेयर कर इसकी जानकारी दी है। साथ ही किसान परिवार से इस महोत्सव में अधिक से अधिक संख्या में भाग लेने का अनुरोध भी किया गया है। इसमें भाग लेने के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर खुद को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कृषि विभाग उद्यान निदेशालय की तरफ से आयोजित हो रहे इस महोत्सव में जिनकी प्रदर्शनी सबसे अच्छी होगी और वे प्रथम आएंगे उन्हें पांच हजार रुपए का पुरस्कार मिलेगा। वहीं द्वितीय को चार हजार, तृतीय पुरस्कार में तीन हजार रुपए और विशिष्ट पुरस्कार में दस हजार रुपए दिए जाएंगे। इस प्रदर्शनी में आप सब्जी, मशरूम, फल, शहद और पान वर्ग की प्रदर्शनी कर सकते हैं। जल्द शुरू होगी सरकारी स्कूल के बच्चों की वार्षिक परीक्षा। 18 मार्च से सरकारी स्कूलों की वार्षिक परीक्षा शुरू होने वाली है। परीक्षा के बाद बच्चों के रिपोर्ट कार्ड भी तैयार किए जाएंगे और इन रिपोर्ट कार्ड को बच्चों के अभिभावकों को सौंपा जाएगा। इस रिपोर्ट कार्ड में आपके बच्चे ने कक्षा में क्या रैंक लाए हैं और ये सभी चीजें ग्रेड के साथ अंकित रहेंगी। इस परीक्षा में यदि बच्चे खराब प्रदर्शन करते हैं अथवा फेल आते हैं तो उसके जिम्मेदार स्कूल के प्रिंसिपल और शिक्षक होंगे। आपको बता दें कि कमजोर बच्चों पर शिक्षा विभाग लगातार मेहनत कर रहा है। आए दिन मिशन दक्ष के तहत कमजोर बच्चों को विशेष कक्षाएं भी दी जा रही। साथ ही आने वाले वार्षिक परीक्षा को लेकर शिक्षक बच्चों पर खूब मेहनत भी करते नजर आ रहे हैं। सरकारी स्कूलों में होने वाली परीक्षा को लेकर कार्यक्रम की घोषणा भी बिहार शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा की जा चुकी है। बच्चों की ये वार्षिक परीक्षा दो पालियों में आयोजित होने वाली है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे धीरेन्द्र ब्रह्मचारी के बारे में। ये पेशे से एक योग गुरु थे। इनका जन्म आज के ही दिन वर्ष 1924 में बिहार के मधुबनी जिले में हुआ था। इन्होंने अपने जीवन काल में भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को भी योग सिखाया था। इन्होंने ही थ्री एच ओ की स्थापना भी की थी। साथ ही योग पर कई किताबें लिखी। इन्होंने दिल्ली एनसीआर में गुरुग्राम, जम्मू, कटरा और मंतलाई में आश्रम भी चलाए। साथ ही विश्वायतन योगाश्रम के मालिक भी थे, जिसे अब मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान के नाम से जानते हैं। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में एक विमान दुर्घटना के दौरान इनकी मृत्यु हो गई थी।
अठारह वर्ष पार कर चुके युवा घर बैठे आसानी से बनवाए वोटर आईडी कार्ड। देश में लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, ऐसे में वे सभी युवा जो अठारह वर्ष के हो चुके हैं उनके लिए जरूरी है कि वे अपने मतदान के महत्व को समझें और चुनाव से पहले ही अपने वोटर आईडी कार्ड को भी बनवा लें। यदि आप भी मतदान करने लायक हो चुके हैं और आपने अभी तक वोटर आईडी कार्ड नहीं बनवाया है तो आप इसे बड़ी ही आसानी से घर बैठे ही बनवा सकते हैं। इसे बनवाने के लिए आपको सबसे पहले voters dot E C I dot G O V dot in पर जाना होगा। यहाँ आपको नया वोटर आईडी कार्ड रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखेगा। इसे क्लिक इसे क्लिक करते ही आपके डिवाइस में फॉर्म खुल जाएगा। इसे ओपन करने के बाद इसमें मांगे जा रहे सभी जरूरी जानकारियों को भरे, फिर सभी जरूरी दस्तावेजों को अपलोड कर दे, फिर अपने फॉर्म को सबमिट कर दे। कुछ ही दिनों में आपके वोटर आईडी कार्ड बनकर आ जाएंगे। बिहार विधानसभा सचिवालय में निकली भर्ती पर आवेदन के लिए कुछ दिन ही बचे हैं शेष। बिहार विधानसभा सचिवालय द्वारा junior clerk, assistant branch officer और असिस्टेंट लेजिस्लेचर के पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिनमें जूनियर क्लर्क के उन्नीस पद और असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर व असिस्टेंट लेजिस्लेचर के चौवन पदों पर भर्ती निकाली गई है। आवेदन करने की अंतिम तारीख पंद्रह फरवरी दो हजार चौबीस है। क्लर्क के पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को जरूरी है कि उन्होंने बारहवीं पास की हो। वहीं अन्य पदों के लिए किसी भी विषय में डिग्री होनी जरूरी है। इस भर्ती के लिए न्यूनतम आयु सीमा वर्ष अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा सैंतीस वर्ष रखी गई है। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को आयु सीमा में छूट दिए जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। floor test से पहले राज्यपाल ने बदला कानूनी सलाहकार। आज बिहार में floor test होने वाला है, जहां NDA सरकार अपनी बहुमत जुटाने की कोशिश करेगी। बीते दिन राजभवन में एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने अपने कानूनी सलाहकार को ही बदल दिया है। अब बिहार राज्यपाल के chief legal adviser Krishna Nandan Singh बना दिए गए हैं। वहीं legal adviser cum retainer Rajiv Ranjan Pandey बनाए गए हैं और एडिशनल काउंसिल जनार्दन प्रसाद सिंह को बनाया गया है। इस संबंध में बीते ही दिन राजभवन सचिवालय से अधिसूचना जारी कर दी गई थी। floor test से पहले लिए गए इस फैसले को लेकर कहा जा रहा कि यदि किसी तरह का संवैधानिक संकट खड़ा होता है तो उसे कैसे अच्छे से निपटा जाए, इसलिए यह फैसला लिया गया है। बिहार के कई जिलों में इस दिन है बारिश की संभावना। बिहार के कई जिलों में सर्दी पहले से कम हुई है, लेकिन हवा के कारण शीतलहर की स्थिति बनी हुई है। हालांकि बीते कुछ दिनों से लगातार कड़ी धूप देखने को मिल रही, जिसके कारण थोड़ी राहत है। हालांकि आने वाले कुछ दिनों में बारिश की संभावना जताई जा रही। बारिश की यह संभावना बारह से चौदह फरवरी के बीच है। बिहार में अधिकतर जिलों में आज का अधिकतम तापमान चौबीस से छब्बीस डिग्री के बीच रहने वाला है। वहीं न्यूनतम तापमान दस से बारह डिग्री और आठ से दस डिग्री के बीच रहने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। सेकेंड हैंड गाड़ी लेते वक्त इन बातों का रखे ख्याल। हमें से कई ऐसे मिडिल क्लास परिवार हैं जिनका सपना होता है कि उनके पास भी कार हो, आर्थिक तंगी की वजह से कई बार हम अपने सपने को सेकेंड हैंड गाड़ी खरीद कर ही पूरी कर लेते हैं। सेकेंड हैंड खरीदे गए इस कार की आरसी को तो हम अपने नाम करवा लेते हैं, जिससे इस प्रक्रिया से पुरानी कार उनकी नई कार हो जाती है। लेकिन आपको बता दें कि केवल आरसी अपने नाम ही करवाना काफी नहीं होता। सेकेंड हैंड गाड़ी खरीदते वक्त और भी कई ऐसे दस्तावेज है जिन्हें बदलवाना जरूरी है। सेकेंड हैंड कार लेने के दौरान आपको आरसी के अलावे इसके सर्विस बुक को देखना भी जरूरी है। यदि कार लोन पर ली गई है तो लोन पूरा हुआ हो या नहीं, ये भी देखना जरूरी है। No objection certificate, road tax की रसीद आदि देखना भी जरूरी है। बीजेपी से राज्यसभा सांसद भेजने के लिए सुशील मोदी और मांझी की जगह इन दो नेताओं का नाम आया सामने। बीजेपी ने अपने दो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान बिहार से राज्यसभा की छह सीटों के लिए हो रहे चुनाव को लेकर किया है। इन दो नामों में सुशील मोदी और जीतन राम मांझी का पत्ता साफ हुआ है। इनकी जगह पार्टी ने पूर्व भीम सिंह और धर्मशीला गुप्ता को राज्यसभा भेजने का फैसला लिया है। आपको बता दें कि बिहार में राज्यसभा की छह सीटों के लिए चुनाव की प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है। सांसद के तौर पर सुशील मोदी का कार्यकाल समाप्त हो रहा है, लेकिन पार्टी अब इन्हें दोबारा राज्यसभा नहीं भेजना चाहती, इसलिए इनकी जगह पर अन्य उम्मीदवार को सामने लाया गया है। floor test से पहले लालू के करीबी मनोज झा का बयान आया सामने। आज floor test को लेकर एक तरफ जहां NDA पूरी तैयारी कर रही, वहीं दूसरी तरफ राजद लगातार खेला होगा का दावा कर रही है। अब इसी बीच अब इसी बीच लालू यादव के खास और राजद सांसद मनोज झा ने एक ऐसा दावा कर दिया है जिससे चर्चाओं का बाजार और भी गर्म हो चुका है। उन्होंने कहा है कि बिहार में स्पीकर को हटाने के लिए 122 विधायकों की जरूरत है, ऐसा संविधान में भी कहा गया है। हम सब लोकतंत्र बचाने के लिए एकजुट हैं। हमारे महागठबंधन के सभी नेता एक साथ है। स्पीकर को हटाने के लिए जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है उसके लिए सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार बिहार में कम से कम 122 सदस्यों का समर्थन चाहिए। इस लिहाज से मैं बिहार सरकार के सलाहकार से निवेदन करता हूं कि वो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आलोक में ही कोई फैसला ले। रविवार को हुए जदयू के बैठक में सीएम नीतीश ने सभी को किया आश्वस्त। आज होने वाले floor test को लेकर बीते दिन जदयू विधानमंडल दल की बैठक हुई। यह बैठक सीएम नीतीश की अध्यक्षता में विजय कुमार चौधरी के आवास पर हुई थी। बैठक के दौरान कुछ विधायक नहीं पहुंचे थे। इसे लेकर जदयू ने बताया कि सभी विधायक संपर्क में हैं। साथ ही नीतीश ने floor test में जीत के लिए सभी को आश्वस्त किया है। अभी हाल में ही मंत्री श्रवण कुमार के आवास पर जदयू विधायकों की भोज आयोजित की गई थी, लेकिन इस दौरान भी कुछ विधायक इस भोज से गायब रहे थे। लेकिन बीते ही दिन ये विधायक patna पहुंच गए हैं। जब इनके गैर मौजूदगी को लेकर सवाल किया गया तो इन्होंने कहा कि हम लोग कहां जाने वाले हैं, हमारी पूरी आस्था नीतीश कुमार के साथ है। बता दें कि जो भी विधायक जदयू के भोज से गायब थे उन्हें पाला बदलने की चर्चा देखने को मिल रही थी। वहीं विधायक शालिनी मिश्रा ने कहा कि उनके इधर उधर जाने की बात कहाँ है, शनिवार के भोज की सूचना उन्हें विलंब से मिली थी। वैसे भी patna से दिल्ली आने के बारे में उन्होंने अपने पार्टी नेतृत्व को सूचित कर रखा था। टीम इंडिया नहीं बिखेर पाई अपना जलवा। एक बार फिर से अंडर 19 वर्ल्ड चैंपियन बनने का भारत का सपना टूट गया। टूर्नामेंट के इतिहास में पहली बार भारत को फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने हराया है। भारत के सामने दो सौ चौवन रन का लक्ष्य था। आपको बता दें कि भारतीय टीम ने 16 बार हुए वर्ल्ड कप में 5 बार खिताब अपने नाम किए हैं।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष बारह में दिल्ली के सुल्तान नसरुद्दीन शाह का निधन हुआ था। आज के दिन वर्ष 1502 में वास्को द गामा भारत की दूसरी यात्रा के लिए अपने जहाज में लिस्बन से रवाना हुए थे। आज के दिन वर्ष 1922 में महात्मा गांधी ने Congress कार्यकारिणी समिति को सहयोग आंदोलन को समाप्त करने के लिए राजी किया था। आज के दिन वर्ष 1928 में महात्मा गांधी ने बारदोली में सत्याग्रह की घोषणा की थी। आज के दिन वर्ष 1975 में भारत ने खुद को चेचक मुक्त घोषित किया था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। आज के दिन वर्ष 2009 में भारत के वैज्ञानिकों ने विश्व का पहला भैंस क्लोन विकसित किया था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे इनकम टैक्स के इस नोटिस के बारे में। सोशल मीडिया के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी सही हो ये जरूरी नहीं है। अब इसी कड़ी में इनकम टैक्स के नाम पर एक और ऐसी खबर वायरल हो रही, जहां यह कहा जा रहा है कि इनकम टैक्स द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है, जिसके मुताबिक ऑडिटेड बैलेंस शीट के लिए 15 फरवरी 2024 तक भुगतान करना जरूरी है। लेकिन आपको बता दें कि इनकम टैक्स के नाम पर फैलाई जा रही यह खबर पूरी तरह से फर्जी है। पीआईबी फैक्ट चेक ने भी इसे लेकर सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया है, जहां इसे पूरी तरह से फर्जी करार दे दिया गया है। यहां कहा गया है कि IT department की तरफ से ऐसा कोई भी नोटिस जारी नहीं हुआ है, इसलिए ऐसी झूठी खबरों से सतर्क रहें। स्पैम कॉल से बचने के लिए व्हाट्सएप में आया ये कमाल का फीचर। व्हाट्सएप अपने यूजर के लिए कई तरह की सुविधा लेकर आता रहता है। इसी कड़ी में व्हाट्सएप से एक और नया फीचर जुड़ा है। इस फीचर के तहत यूजर व्हाट्सएप पर आ रहे स्पैम कॉल को लॉक स्क्रीन से ही ब्लॉक कर सकेंगे। उन्हें ऐसे स्पैम कॉल को ब्लॉक करने के लिए ऐप में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ब्लॉक करने के लिए यूजर को उस स्पैम मैसेज के नोटिफिकेशन पर ही थोड़ी देर प्रेस करके रखना होगा। फिर ऐसा करते ही आपके सामने कुछ ऑप्शन सामने आ जाएंगे। इन्हीं में से एक ब्लॉक का भी ऑप्शन होगा, जिस पर क्लिक करने के बाद आप आसानी से इसे ब्लॉक कर सकते हैं। देश के डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन में हुई बढ़ोतरी। देश के डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन में बढ़ोतरी हुई है। इस बात की सूचना central board of direct taxes की तरफ से दी गई है। मिली सूचना के मुताबिक देश का कुल डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन बढ़कर अठारह दशमलव तीन आठ लाख करोड़ रुपए हो चुका है। इसमें बीते वर्ष के मुकाबले सत्रह दशमलव तीन शून्य फीसदी तक की बढ़ोतरी हुई है। सीबीडीटी ने जो जानकारी साझा की है उसके मुताबिक डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन के ये आंकड़े लगातार ऊपर जा रहे हैं। इसके साथ ही कॉर्पोरेट इनकम टैक्स और पर्सनल इनकम टैक्स के आंकड़े भी लगातार बढ़ रहे हैं। कॉर्पोरेट इनकम टैक्स में तेरह दशमलव पाँच सात फीसदी और पर्सनल इनकम टैक्स में छब्बीस दशमलव नौ एक फीसदी की बढ़ोतरी है। वहीं दस फरवरी तक दो दशमलव सात सात लाख करोड़ रुपए के रिफंड भी जारी किए गए हैं। आर्यभट्ट ज्ञान यूनिवर्सिटी में अवैध पैसों की निकासी का मामला आया सामने। वित्तीय अनियमितता का एक नया मामला आर्यभट्ट ज्ञान यूनिवर्सिटी को लेकर राजभवन के संज्ञान में सामने आया है। दरअसल बात विश्वविद्यालय के प्रभारी कुलपति रहे डॉक्टर रामेश्वर सिंह के कार्यकाल की है। इस दौरान 30 लाख से अधिक की अवैध निकासी विवि का पदाधिकारियों द्वारा की गई थी। अब इस अवैध निकासी का मामला सामने आ चुका है। महालेखाकार राजभवन के आदेश पर इसकी जांच कर रहे हैं। बता दें कि विश्वविद्यालय के पास यह पैसे बच्चों से आए थे।
जब बच्चों ने प्रवेश परीक्षा शुल्क के रूप में विश्वविद्यालय को दिए थे। मामला संज्ञान में आने के बाद राज्यपाल के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंगतू ने महालेखाकार को पत्र लिखा है। इस पत्र के जरिए उन्होंने अनुरोध किया है कि एक स्पेशल ऑडिट टीम को भेजकर मामले की पूरी जांच कराई जाए। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है दस फरवरी, ऑप्शन बी है ग्यारह फरवरी, ऑप्शन सी है आठ फरवरी, ऑप्शन डी है सात फरवरी। इसका सही उत्तर है दस फरवरी 2024। कहाँ पे सुशासन महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है नोएडा, ऑप्शन सी है गुड़गांव, ऑप्शन डी है नई दिल्ली। इसका सही उत्तर है नई दिल्ली। किसने ऑफिशियल स्पॉन्सर के लिए विमानन कंपनी इतिहाद एयरवेज के साथ समझौता किया है? ऑप्शन ए है बंगाल वॉरियर्स, ऑप्शन बी है Chennai Super Kings, option C है गुजरात टाइटंस, ऑप्शन डी है कोलकाता नाइट राइडर्स। इसका सही उत्तर है चेन्नई सुपर किंग्स। छठवीं सदी में विश्व की पहली लोकतांत्रिक व्यवस्था कहाँ थी? ऑप्शन ए है बोधगया, ऑप्शन बी है vaishali, ऑप्शन सी है पाटलिपुत्र, ऑप्शन डी है nalanda. इसका सही उत्तर है vaishali. गुप्त काल के किस राजा ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी? ऑप्शन ए समुद्रगुप्त ने, ऑप्शन बी है रामगुप्त ने, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त प्रथम ने, ऑप्शन डी है स्कंदगुप्त ने। इसका सही उत्तर है समुद्रगुप्त ने। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है गोनर शर्मा, मृत्युंजय कुमार, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके मुताबिक आज होने वाले floor test में किसको बहुमत मिल सकती है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना अगर और लाइक करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।